बात करेंगे इंडियन एनर्जी एक्सचेंज के बारे में। एक सौ छत्तीस रुपये कामकाज कर रहा है। दिन की शुरुआत हमने थोड़ा सा उछाल, फिर गिरावट, फिर अब शानदार उछाल की तरफ हम देख रहे हैं। ये उछाल कहाँ तक जा सकता है, इसके लिए हमको पाँच दिन पहले का डेटा देखना पड़ेगा। तो डेटा देखते हैं तो ये हमको कुछ शानदार नंबर दिखाता है। सबसे पहले बात करते हैं 134 के रेंज को। 134 के रेंज को ब्रेकआउट देके आपको यहाँ पे दो दिन दिख रहा है, लेकिन अगला इसका पड़ाव 136 था। अब 136 को इसने यहाँ पर दो बार आप देखेंगे तो एक ही दिन में, मैं परसों की बात कर रहा हूँ, एक दो दिन पहले यहाँ से ये एक दो दिन मैं आपको एग्जैक्ट बता देता हूँ कि ये दिन था 16 फरवरी। 16 फरवरी को इसने दो बार रिजेक्ट होके वहाँ से वापस आया। अब फिर से उसी रेंज में है। मतलब ये है कि वहाँ से अब बहुत सारा चांसेस है 136 के लेवल को अगर एक बार यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है तो अच्छा खासा परफॉर्म करेगा ही करेगा। लेकिन अगर इस रेंज में वहाँ से फिर रिजेक्शन मिलता है तो आपको आज ही के दिन ये 134 पे आता हुआ दिखेगा। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत है आपको थोड़ा सा वेट करने की, क्योंकि देखिए मोमेंटम तो अच्छा मिला है, तो हो सकता है 136 क्रॉस करके 138 आसानी से पहुंच जाए।